हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, स्वागत है आपका अपने इस channel online preparation with Aarti में और मैं आरती। चलिए आइए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed के बारे में। जी हाँ, B.Ed जनवरी 2022 सेशन के लिए जो है B.Ed में एडमिशन होने वाला है, यानी B.Ed के ENTRANCE EXAM जो है होने वाले हैं। फॉर्म उसका भरा जा रहा है, 17 अप्रैल लास्ट डेट है। लेकिन ये B.Ed कौन करा रहा है, कहाँ से हो रहा है, ठीक है ना, इसकी फीस क्या होगी, एलिजिबिलिटी क्या होगी और किस मीडियम पे किस माध्यम से ये B.Ed होगा, हिंदी इंग्लिश, तो हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बने रहिएगा। लेकिन उसके पहले क्या करना है आपको पता है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए आइए फिर ले लेते हैं यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन B.Ed के बारे में। चलिए फिर देखते हैं वीडियो।
क्योंकि जो B.Ed के फॉर्म हैं वो भरे जा रहे हैं, वो भी ENTRANCE EXAM के। जी आपको पता है कि B.Ed जब भी होता है तो उसके पहले ENTRANCE EXAM होता है, यानी प्रवेश परीक्षा होती है, देन उसके बाद B.Ed होता है। तो ये B.Ed जनवरी 2022 सेशन के लिए है और ये B.Ed जो है वो करा कौन रहा है, कहाँ से हो रहा है, यदि आप करना चाहते हैं कि है ना, किस मोड पे किस बेस पे होगा, फीस क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, सब कुछ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले क्या करना है आपको पता है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया है तो। चलिए आइए देख लेते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन। तो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जो B.Ed हो रहा है, जो करा रहा है वो IGNOU करा रहा है, Indira Gandhi National Open University. जी हाँ, और यहाँ पर जो है ये मैं उसी के होम पेज पे हूँ और साइट पे हूँ, वेबसाइट पे हूँ IGNOU, IGNOU की। और यहाँ पे देखिए registration for B.Ed ENTRANCE EXAM जनवरी 2022 session, the last date of receipt of application is April 17। सात, सॉरी, सत्रह अप्रैल जो है वो लास्ट डेट है किसकी, फॉर्म प्राप्त करने की, भरने की, ठीक है ना। तो चलिए आइए पूरी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। और साथ ही साथ में यहाँ पे बीएससी नर्सिंग भी हो रहा है, जी हाँ, पोस्ट बेसिक पे, तो उसका भी जो ENTRANCE EXAM है होगा जनवरी 2022 के लिए है, 17 अप्रैल इसकी भी लास्ट डेट है, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए देख लेते हैं यहाँ पे B.Ed के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो इसको क्लिक करते हैं और सबसे पहले इसका ENTRANCE TEST होगा, यानी प्रवेश परीक्षा होगी जो आपको पास करना होगा, ठीक है। देन इसके बाद क्या करना होगा, ओके, तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं और ले लेते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन। तो आप प्रवेश परीक्षा जब पास कर लेंगे, ENTRANCE EXAM दे लेंगे, ठीक है ना, तब आप जाके ये आप अप्लाई ऑनलाइन है और व्यू फॉर्म यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, फॉर्म फिलिंग स्टेप दिया हुआ है और प्रोग्राम्स अवेलेबल दिया हुआ है। तो अगर जनरल स्टेप को देखते हैं तो देखिए यहाँ पे please ensure that you are Fulfilling the eligibility criteria for the program, registration fees for entrance test एक हज़ार, वन थाउजेंड रुपीज़। जी हाँ, एक हज़ार रुपये जो है यहाँ पे ENTRANCE EXAM की रजिस्ट्रेशन फीस यहाँ पे ली जा रही है। यानी आप ENTRANCE EXAM देंगे तो आपको एक हज़ार रुपये जो है वो पे करने होंगे एंट्रेंस फॉर्म भरने के लिए। तो रजिस्ट्रेशन फीस जो है एक हज़ार रुपये है और fees one paid is not refundable. यदि आपने फीस एक बार पे कर दी है और आप चाह रहे कि अब एग्ज़ाम नहीं देना है मुझे, तो क्या करें, तो फीस यहाँ पर आपको रिटर्न नहीं होगी, ठीक है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे दिया हुआ है fill application form online. Online जो है आपको फॉर्म भरना है, किस तरह से भरना है पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना। तो एक ये जनरल इन्फॉर्मेशन हो गई आपके लिए ENTRANCE EXAM के लिए। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये है कि फॉर्म भरने के पहले आप ये जान लें कि एक हज़ार रुपये जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फीस लग रही है। फॉर्म फिलिंग स्टेप क्या है ये देख लेते हैं। तो जब आप फॉर्म भरेंगे तो क्या करना होगा, आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। Online entrance test home page पे आप पहुँच जाएँगे और वहाँ पे आप एक यूजर नेम और पासवर्ड बनाएँगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर होगा login with your user name, यानी कि सबसे पहले आपको साइन अप करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा, यदि आप, क्योंकि आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे आ रहे हैं IGNOU की वेबसाइट पे, और वहाँ पे आप एक पासवर्ड यूजर नेम बनाएँगे। जो पासवर्ड यूजर नेम जब आपका कंप्लीट हो जाएगा तब आप जाके लॉगिन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो लॉगिन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल, प्रोग्राम डिटेल और क्वालिफिकेशन डिटेल जो भी है सब कुछ यहाँ पे भरनी होगी जो उसमें भाग मांगा जा रहा है, ठीक है ना। ओके राइट, जो आपको पे करना है वो आप बहुत सारे मोड पे डेबिट, क्रेडिट कार्ड, ठीक है ना, मास्टर, वीज़ा, रुपए और नेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं। तो ये हो गया form filling step. Program available में देख लेते हैं। तो प्रोग्राम अवेलेबल में B.ED है, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। फिर स्पेशलाइजेशन जिसमें B.ED बैचलर ऑफ एजुकेशन ये हो गया। एलिजिबिलिटी क्या है जो वेरी इंपॉर्टेंट है, देखिए इसकी जो एलिजिबिलिटी है आप यहाँ पे देखें एलिजिबिलिटी कैंडिडेट विथ में, ठीक है ना, यहाँ पे बताया हुआ है कि एटलीस्ट 50% marks either in the bachelor degree and master degree, science, social science, ठीक है ना। मास्टर डिग्री किसमें होना चाहिए, साइंस में, सोशल साइंस में, कॉमर्स में, ह्यूमैनिटी में, इतने में आपकी जो है मास्टर डिग्री होनी चाहिए। और बैचलर इन इंजीनियर और technology with specialisation in science and mathematics with 55 marks and sorry any other of qualification. तो यहाँ पर सबसे पहले कि 50% होना चाहिए किसमें, बैचलर डिग्री में, और मास्टर डिग्री है तो उसमें भी। और दूसरी चीज यहाँ पर देख लेते हैं, the following categories are eligible to be student of B.ED। तो B.ED के लिए क्या है, यहाँ पे है trained in service teacher in elementary education. तो आपको एलिमेंट्री एजुकेशन में trained in service teacher elementary education और candidate who have complete the NTC recognised teacher education programme through face to face mode. तो यहाँ पे जो आपकी बैचलर और मास्टर डिग्री तो है ही है, उसमें कितने परसेंट चाहिए वो तो हो गया, एक नॉर्मल है, लेकिन जो स्पेशल क्वालिफिकेशन होती है बीएड के लिए वो यहाँ पे मांगा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहला है कि एलिमेंट्री एजुकेशन में आपको ट्रेंड इन सर्विस टीचर होना चाहिए। तो इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि trained in service teacher elementary education. तो देखिए यहाँ पे बीटीसी जो है वो हो सकता है, होगा ही, लेकिन अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा DLED के लिए। तो यहाँ पे कहना चाहूंगी कि हो सकता है कि DLED वाले भी जो है इसके लिए एलिजिबल हों। इसके लिए आपको काम करना होगा कि आपको हेल्पलाइन नंबर जो दिया हुआ है उस पर आप कॉल करके क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है ना, फॉर्म भरने के पहले। ओके, ठीक है। फाइव परसेंट जो मार्क्स रिलैक्सेशन दिए जाते हैं वो आपको यहाँ पे S T S C and O B C में मिल ही रहा है, ठीक है। अच्छा, मीडियम क्या है, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम पे है, आप दे सकते हैं, यानी माध्यम में आप बीएड का क्या रखना चाहते हैं, इंग्लिश में हिंदी में किसमें करना चाहते हैं, तो दोनों पे यहाँ पे है। ड्यूरेशन तो ये दो साल का आपका कोर्स होगा मिनिमम, कम से कम, यानी दो साल का तो होता ही है बीएड, तो दो साल का है ही है, लेकिन अब IGNOU करा रहा है तो यहाँ पे हर एक प्रोग्राम की मैक्सिमम वैलिडिटी दी हुई होती है, तो कम से कम इस प्रोग्राम को आपको पाँच साल के अंदर खत्म कर लेना होगा, ठीक है ना। अच्छा, फीस स्ट्रक्चर वेरी इंपॉर्टेंट होता है, तो पचपन हजार रुपए फॉर the इंटरीज प्रोग्राम के लिए, ठीक है, इंटायर प्रोग्राम के लिए, तो पचपन हजार रुपए यहाँ पे फीस रखी गई है बीएड के लिए, ठीक है। तो जो फीस है वो पचपन हजार रुपए है आपकी पूरी बीएड, यानी कि दो साल बीएड आप करेंगे, दो साल में आपका जो है पचपन हजार रुपए पे करना होगा। अच्छा, मैं कॉन्टेक्ट के लिए बोल रही थी, तो ये देखिए यहाँ पे है प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर का ये सब कुछ दिया है, ईमेल आईडी भी दिया हुआ है, कॉन्टेक्ट नंबर भी दिया है, डॉक्टर गौरव सिंह है, ईमेल आईडी भी है, contact number, school of education IGNOU. तो यहाँ पे आप जो है ना कॉल करके पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जो मैं कह रही थी यहाँ पर कि जो trained in service teacher in elementary education दिया है, तो बीटीसी तो चलिए समझ में आता है, तो क्या यहाँ पे DLED वाले भी एलिजिबल होंगे, मान होंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पर ये नंबर दिया हुआ है, दो नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं, तो दोनों नंबर पे कॉल करके आप पता कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो बस इसमें इतना ही है, आपको फॉर्म भरना होगा। फिर से एक बार बता देती हूँ कि इग्नू जो है वो बीएड के ENTRANCE EXAM करवा रहा है, यानी बीएड जो है कंडक्ट करवा रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसका ENTRANCE EXAM होगा। ENTRANCE EXAM की लास्ट डेट सत्रह अप्रैल रखी गई है। आपको फॉर्म भरना होगा, फॉर्म ऑनलाइन भरे जाएंगे, इग्नू की वेबसाइट पे आके भरने होंगे। सबसे पहले आप साइन अप करिएगा, यूजर नेम पासवर्ड बनाइएगा, जो भी वहाँ पे प्रोसेस होगी उसको फॉलो करिएगा। साइन अप करने के बाद आपका यूजर नेम पासवर्ड आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपको लॉगिन पे जाना होगा, ठीक है। लॉगिन पे जाने के बाद आपको क्या करना होगा, लॉगिन हो जाना होगा। फिर वहां पे जाकर आपको क्या करना होगा, फॉर्म फिल करना होगा। यहाँ पे एक बात और भी है कि एक हजार रुपये जो है रजिस्ट्रेशन की फीस यहाँ पे ली जा रही है, ठीक है, ओके राइट। फिर आप ENTRANCE EXAM का पूरा फॉर्म भर दीजिएगा, जो जो एलिजिबिलिटी मांग रहा है, जो भी मांग रहा है वो भर दीजिएगा। और इसके भरने के बाद बस हो गया, आपको बाहर निकल आना है। इसके बाद आपके एंट्रेंस टेस्ट होंगे, ठीक है, एग्जाम देंगे, आप उसमें पास हो जाएंगे तो आप इग्नू से बीएड करने लगेंगे। एलिजिबिलिटी क्या है तो चलते चलते बता देती हूँ कि एलिजिबिलिटी आपकी वही है जनरली जो रखी जाती है और रखी यही जाती है कि यदि आप यहाँ पर बैचलर उसमें बैचलर डिग्री किए हुए हैं या फिर आप मास्टर डिग्री किए हुए हैं तो 50 परसेंट बैचलर के लिए 55 मास्टर डिग्री के लिए प्रोग्राम के लिए रखी गई है। यानी कि यहाँ पर स्पेशल तौर पर कहा गया है कि सोशल साइंस का sorry bachelor degree in engineering और technology with specialization in science and mathematics with 55 percent, ठीक है ना? ओके, और मेन जो एक और चीज़ है वो है कि trained in service teacher elementary education, यानी कि आप या तो बीटीसी किए हुए हो, DLED के लिए अभी क्लियर नहीं है तो आप कॉल करके पता कर लीजिएगा। और दूसरा जो आपका ये प्रोग्राम है, जो आपने एलिमेंट्री एजुकेशन से प्रोग्राम किया है, बीटीसी DLED जो भी है, वो फेस टू फेस मोड पे होना चाहिए, यानी कि रेगुलर आपका प्रोग्राम ये होना चाहिए, ठीक है ना। फाइव परसेंट यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया जाएगा, छूट दिया जाएगा जो दिया जाता है S T S C O B C के लिए, ठीक है, ओके। और इसके बाद डिटेल जो जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी पूछना है यहाँ से पूछ सकते हैं। फीस जो है वो पचपन हजार रुपये इसकी है और दो साल का ये कोर्स आपका है, पाँच साल के अंदर इसको खत्म कर लेना होगा, ठीक है ना। और भी कोई क्वेरी चाहिए हो तो आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं व्हाट्सएप का लिंक दे दूंगी, तो वहां से आप हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन जो है ले सकते हैं, पूछ सकते हैं, कमेंट्स करके भी आप पूछ सकते हैं।
तो।